एचसीजी कैंसर सेंटर nagpur में हेमेटोलॉजी और स्टेम सेल ट्रांसप्लांट विभाग ने फैंकोनी एनीमिया नामक एक दुर्लभ अस्थि मज्जा बोन मैरो विफलता सिंड्रोम से पीड़ित 6 साल के लड़के पर मध्य भारत का पहला हाफ match allogeneic sibling stem cell transplant कर एक बार फिर नया इतिहास रचा है, जिसकी जानकारी आयोजित पत्र परिषद के दौरान एचसीजी कैंसर सेंटर के हिमेटोलॉजिस्ट डॉक्टर निषाद धकाते द्वारा दी गई है।
फैंकोनी एनीमिया विरासत में मिली अस्थि मज्जा की विफलता का सबसे आम कारण है, जो रोगी को संक्रमण, रक्तस्राव, रक्त कैंसर और ठोस कैंसर के लिए प्रेरित करता है। बोन मैरो हड्डियों के अंदर का स्पंजी पदार्थ है जो स्टेम सेल बनाता है। स्टेम कोशिकाएं लाल रक्त कोशिका, सफेद रक्त कोशिका और प्लेटलेट्स बनाती है। ये रक्त कोशिकाएं अच्छे स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। प्रगतिशील मज्जा विफलता अप्लास्टिक एनीमिया नामक स्थिति की ओर ले जाती है। इससे शरीर की नई रक्त कोशिकाओं का निर्माण बंद कर देता है। फैंकोनी एनीमिया की घटनाएं 1 लाख से 2.5 लाख जन्मों में से किसी एक व्यक्ति को हो सकती है। आधे से अधिक रोगियों में यह बीमारी 10 वर्ष की आयु से पहले ही पाई जाती है, जबकि लगभग 10% पहचान वयस्कों में हो पाती है। 75% फैंकोनी एनीमिया के मामले जन्मदोष से संबंधित होते हैं। इन रोगियों में अस्थि मज्जा विफलता के लिए बीएमटी एकमात्र इलाज योग्य विकल्प होने की जानकारी पत्र परिषद के दौरान एचसीजी कैंसर सेंटर के डॉक्टर निषाद धकाते द्वारा दी गई।
नमस्कार, मी doctor Nishad Dhakate, एचसीजी कैंसर सेंटर इथे हिमॅटॉलॉजिस्ट याने की रक्तविकार तज्ज्ञ आहे. आजचा दिवस आमच्यासाठी खूप महत्त्वपूर्णच आहे. आज इथे खूपच एक युनिक आणि रेअर आजार आहे, अप्लास्टिक ॲनिमिया म्हणजे बोन मॅरो फेलियर, म्हणजे बोन मॅरो फेल झालेला आहे. अशा 6 वर्षाच्या मुलाचा बोन मॅरो प्रत्यारोपण हा एकदम सक्सेसफुली झाला आहे. हा नागपुरातला पहिला हाफ मॅच्ड, अ, haplo identical स्टेम सेल transplant आहे. त्याला त्याच्या 12 वर्षाच्या बहिणीनी, अ, स्टेम सेल्स, अ, डोनेट केलेले आहे आणि हा सक्सेसफुली इथे घडला आहे. आजच्या ह्या कार्यक्रमात आम्ही ह्या ट्रान्सप्लांटची, अ, अवेअरनेस आणि अशा रक्त आजाराच्या लोकांना लागणाऱ्या, अ, बोन मॅरो ट्रान्सप्लांटबद्दल ही माहिती दिलेली आहे आणि ही प्रेस रिपो, अ, रिलीज नोट घेतलेली आहे. जर अप्लास्टिक ॲनिमिया म्हटलं तर अप्लास्टिक ॲनिमिया खूप कॉमन आहे. अप्लास्टिक ॲनिमिया, अ, चा इन्सिडेन्स रेट आहे एक एका लाखात एका जणांना कोणाला तरी अप्लास्टिक ॲनिमिया होतो. अप्लास्टिक ॲनिमिया म्हणजेच बोन मॅरो फेलियर. जसं किडनी फेल होऊन जाते तसंच बोन मॅरो फेल होऊ शकतो आणि बोन मॅरो फेल झाल्यावर पेशंटचा रक्त तयार होत नाही, त्यांना वारंवार वारंवार ब्लड द्यावायची गरज पडते आणि इन्फेक्शन्स आणि ब्लिडिंग होण्याची शक्यता असते. खूप खूप सिरियस इन्फेक्शन झाल्यावर आणि ब्लिडिंग झाल्यावर पेशंटचा मृत्यूही होऊ शकतो. म्हणून ह्या आजाराचा जे यंग लोकं आहेत, लेस दॅन फिफ्टी फाय सिक्स्टी इयर्स आहेत, त्यांच्यासाठी आम्ही बोन मॅरो प्रत्यारोपण हा ट्रीटमेंट सल्ला देतो. बिकॉज ह्याच्यानी हा एक क्युरेबल ट्रीटमेंट आहे आणि एक एस्टॅब्लिश्ड आणि क्युरेबल ट्रीटमेंट आहे. म्हणून ह्या लोकांना अप्लास्टिक ॲनिमिया झाल्यानंतर बोन मॅरो ट्रान्सप्लांट करणं हेच योग्य ट्रीटमेंट आहे.
एचसीजी कैंसर सेंटर में 6 साल के लड़के पर मध्य भारत का पहला half match allogenic sibling stem cell transplant किया गया है। इस बच्चे में रोग का पता लगभग एक वर्ष पहले चला। उसे बुखार और रक्तस्राव के साथ अस्पताल में लाया गया था, जहां उसके रक्त परीक्षण के बाद हीमोग्लोबिन, सफेद रक्त कोशिकाएं और प्लेटलेट्स की कमी का पता चला। इसके बाद रोगी की अस्थि मज्जा प्रक्रिया की गई, जिसमें अस्थि मज्जा की विफलता का पता चला है। बच्चे के माता-पिता को बीमारी की भयानक प्रकृति और इससे जुड़ी रुग्णता और मृत्यु दर के बारे में परामर्श दिया गया। उन्हें एकमात्र चिकित्सा के रूप में एलोजेनिक बोन मैरो ट्रांसप्लांट के बारे में सलाह दी गई। इस खबर से उनके माता-पिता पूरी तरह से टूट गए थे। इस रोगी को बार-बार जानलेवा संक्रमण हो रहा था, साथ ही खून भी लगातार बह रहा था, जिसके लिए अस्पताल में भर्ती होने, एंटीबायोटिक्स और रक्त चढ़ाने की आवश्यकता थी। एलोजेनिक बीएमटी में एक स्वस्थ दाता जो एचएल टाइप्ड हो, रोगी को स्टेम सेल देना करता है। बीएमटी के लिए सबसे अच्छा दाता एक एचएल पूर्ण मिलान भाई या बहन का कोई अन्य रिश्तेदार जिसका एचएल मिलान हो सकता है। और अब स्टेम सेल ट्रांसप्लांट के तेरह दिन बाद मरीज की अस्थिमज्जा ने नई रक्त कोशिकाओं का निर्माण शुरू कर दिया है। वह पूरी तरह रक्त कोशिकाओं की सामान्य संख्या पर निर्भर है। इस प्रकार में doctor Parag Ingle, doctor Rajat Bajaj, doctor Manjeet Rajput, doctor Kailash एवं एचसीजी कैंसर सेंटर nagpur के आईसीयू डॉक्टर की टीम ने सहयोग किया है और इस मध्य भारत की पहली सर्जरी को सक्सेस किया है। इस दौरान एचसीजी कैंसर सेंटर के सीओओ वेंकटेश्वरलू मारापाका, एचसीजी कैंसर सेंटर के doctor Rajat Bajaj, doctor Manjeet Rajput, doctor Vaibhav Sonwani, doctor Parag Ingle आदि प्रमुख रूप से उपस्थित थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS nagpur।